तो पूचते हैं कि वे क्या चाहते हैं क्या उनकी मांग है और क्या संदेश जाना चाहते हैं सुबह दाभीर सुमितवान जी करपा अपना संदेश वाल सरकार तक आपके जो प्रक्षण चाहते हूं बोलिए सबसे पहले में अपने प्यारे बतन वासियों को जैहिन जाभात करता हूं आज इस परकार से पिछले 15-16 दिन से हमारे देश के अंदाता हमारी किसाद आज पूरी दिल्ली के चारोतरफ ऐसी इसी ठंड के अंदर वहां पर पड़े हूए हैं कुछ इस देश के अंदर काले कान किसानों के आहित में जो कानून ले गए हो उसी को लेकर के आज पूरे देश के शैनिकों न यहां पर एक सभा करी है लखनव के अंदर जैपरकास मिश्रा साहब के नेतरतों में मैं धन्यवाद करता हूं साहब को कि आपने इनिशेटर लेकर के जितने भी उत्रप्रदेश क आपका मेसेज गया है हम भी एक किसी पत्र पत्र के मादम से आपका मेसेज पढ़ा और हमें बड़ी कुछी होई कि आपने इतनी इनिशेट लेकर के पूरे देश के सैनिकों को लामबन कर रहे हैं और मैं आपके चैनल के मादम से रिक्वेस्ट करूँगा जितनी भी मेरे द हम स्कार लेकर करके देश की सीमाओं की वाजित करने जाते हैं और देश की रख्षा करने हैं अपने प्राणों की वाजी लगाते हैं हम कहना तहूंगा मोदी साहब आप वहाँ पर कोई तलवार की लड़ाई जीत करके नहीं आए आप इनी किसानों ने आपको उस मुकाम पर बिठाया है उस गद्धी पर बिठाया है यदि आज आज आप इन किसानों की अंग देखी करेंगे आने वाला वक्त आपको बताएगा आ आपको वापस जो है रसातल में दफनाएंगे यहीं किसान दफनाएंगे मैं चैलेंज करता हूं या तो आप सुधर जाएए हम आपको अभी भी मुका दे रहे हैं और या फिर जो है इन किसानों के जो आईद के जो कानून है उनको बैक ले लिजिए यही आपके इत्मेंग सब को जहिल रफाल के जो है